हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vishal Gautam 783 पर। आज है 2 March 2023 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 2 March 2023 के डेली Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप पूरा वीडियो को ध्यान से देखिए और वीडियो के लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। तो चलिए चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। पहला क्वेश्चन है, विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस कब मनाया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1 मार्च। तो विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस 1 मार्च को मनाया गया है। हर साल 1 मार्च को विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस खास दिन पर पूरे विश्व में नागरिक सुरक्षा दिवस मनाया जाता है। नागरिक सुरक्षा के महत्व और दुर्घटनाओं या आपदाओं की स्थिति से रोकथाम के लिए जागरूकता बढ़ाने और उसे रोकथाम पर ध्यान आकर्षित करते हेतु इस दिन को खास रूप से मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फरवरी 2023 में किसने शिवमोगा हवाई अड्डे कर्नाटक का शुभारंभ किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए नरेंद्र मोदी। तो फरवरी 2023 में पीएम नरेंद्र मोदी ने शिवमोगा हवाई अड्डे कर्नाटक का शुभारंभ किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 27 फरवरी 2023 को कर्नाटक के शिवमोगा में 3600 करोड़ रुपए से अधिक लागत की विभिन्न विकास परियोजनाओं के साथ नवनिर्मित शिवमोगा हवाई अड्डे का शुभारंभ किया। शिवमोगा हवाई अड्डा लगभग 450 करोड़ रुपए की लागत से विकसित किया गया है। इस हवाई अड्डे का यात्री टर्मिनल भवन 4340 वर्ग मीटर में फैला हुआ है, जो प्रति घंटे 300 यात्रियों को संभाल सकने में सक्षम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फरवरी 2023 में पेप्सिको इंडिया ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रणवीर सिंह। ये हैं रणवीर सिंह और इन्हीं को पेप्सिको इंडिया ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है।
पेय निर्माता पेप्सिको ने अभिनेता रणवीर सिंह को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है और युवा उपभोक्ताओं को लक्षित रखने वाले एक नए अभियान का भी अनावरण किया है। ब्रांड ने 2019 में अभिनेता सलमान खान को अपने साथ जोड़ा। अभी हाल ही में इसने केजीएफ अभिनेता यश को ब्रांड के नए चेहरे के रूप में घोषित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2022 में किस देश की प्रजनन दर दुनिया में सबसे कम है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दक्षिण कोरिया। तो 2022 में दक्षिण कोरिया देश की प्रजनन दर दुनिया में सबसे कम है। दक्षिण कोरिया की प्रजनन दर दुनिया में सबसे कम है। प्रति दक्षिण कोरियाई महिला अपेक्षित शिशुओं की औसत संख्या 2021 में 0.81 से घटकर 2022 में 0.78 हो गई। देश को स्थिर जनसंख्या बनाए रखने के लिए 2.1 की प्रजनन दर की आवश्यकता है। हालांकि इसकी मौतों की संख्या 2020 के बाद से जन्मों को पार कर गई है। दक्षिण कोरिया जो देश है वो एशिया महाद्वीप में स्थित है। दक्षिण कोरिया की राजधानी सोल है। दक्षिण कोरिया की मुद्रा है दक्षिण कोरियाई वॉन और दक्षिण कोरिया के प्रधानमंत्री हैं हान डक-सू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस खिलाड़ी ने वर्ष 2022 के फीफा फुटबॉल अवार्ड्स में सर्वश्रेष्ठ पुरुष फुटबॉल का अवार्ड जीता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, लियोनेल मेसी। ये है लियोनेल मेसी। इन्होंने ही वर्ष 2022 के फीफा फुटबॉल अवार्ड्स में सर्वश्रेष्ठ पुरुष फुटबॉलर का अवार्ड जीता है। फीफा ने वर्ष 2022 के फुटबॉल अवार्ड्स की घोषणा कर दी है। इस अवार्ड में अर्जेंटीना के विश्व कप विजेता कप्तान लियोनेल मेसी ने पुरुष वर्ग में बेस्ट फुटबॉलर का अवार्ड अपने नाम किया। कतर में संपन्न हुए फीफा वर्ल्ड कप 2022 में मेसी ने अपनी टीम को वर्ल्ड चैंपियन बनाया था। साथ ही उन्होंने विश्व कप में गोल्डन बॉल का अवार्ड जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेस्ट क्रिकेट में न्यूजीलैंड के लिए सर्वाधिक रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, केन विलियमसन। ये है केन विलियमसन। यही टेस्ट क्रिकेट में न्यूजीलैंड के लिए सर्वाधिक रन बनाने वाले बल्लेबाज बने हैं। न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम के अनुभवी बल्लेबाज केन विलियमसन टेस्ट में अपने देश के लिए सर्वाधिक रन बनाने वाले बल्लेबाज बने हैं। विलियमसन ने न्यूजीलैंड के पूर्व कप्तान रॉस टेलर को पछाड़ा, जिन्होंने टेस्ट में सात हज़ार छः सौ तिरासी रन बनाए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने ग्रैंड स्टार्टअप कॉन्क्लेव का उद्घाटन किस शहर में किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, हैदराबाद। तो केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने ग्रैंड स्टार्टअप कॉन्क्लेव का उद्घाटन हैदराबाद शहर में किया है।
केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने हैदराबाद में एक कन्वेंशन सेंटर में पशुपालन डेयरी में ग्रैंड स्टार्टअप कॉन्क्लेव का उद्घाटन किया। और इस ग्रैंड स्टार्टअप कॉन्क्लेव का उद्देश्य देश में पशुधन, डेयरी और पशुपालन क्षेत्रों में मौजूदा और उभरते स्टार्टअप्स को बढ़ावा देना है। साथ ही इस मंच से उद्यमियों, निवेशकों और उद्योग विशेषज्ञों को अपनी बात रखने का मौका मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश की प्रधानमंत्री जॉर्जिया मेलोनी दो दिवसीय भारत यात्रा करेंगी? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इटली। ये हैं इटली देश के प्रधानमंत्री जॉर्जिया मेलोनी, यही दो दिवसीय भारत यात्रा करेंगी। इटली की पीएम जॉर्जिया मेलोनी 2 March 2023 यानी आज भारत की दो दिवसीय यात्रा पर आएंगी। इटली की प्रधानमंत्री आठवें रायसीना डायलॉग 2023 में मुख्य अतिथि और मुख्य वक्ता होंगी और वर्तमान में दोनों देश राजनयिक संबंधों के 75 वर्ष पूरे होने का जश्न मना रहे हैं। इटली जो देश है वो यूरोप महाद्वीप में स्थित है। इटली की राजधानी रोम है और इटली की मुद्रा है यूरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जापान का एच एम आई समूह किस राज्य में 30 होटल विकसित कर रहा है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उत्तर प्रदेश। तो जापान का एच एम आई समूह उत्तर प्रदेश राज्य में 30 होटल विकसित कर रहा है। जापान का प्रसिद्ध आतिथ्य समूह hotel management international company limited पूरे उत्तर प्रदेश संपत्तियां खोलेगा। कंपनी ने यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में 7,200 करोड़ रुपए के निवेश के लिए यूपी सरकार के साथ एमओयू साइन किया है। समूह आगरा, वाराणसी और अयोध्या सहित 30 प्रमुख स्थानों पर अपनी होटल श्रृंखला का विस्तार करेगा। इससे राज्य में 10,000 से अधिक नौकरियां पैदा होंगी। आप जानते हैं उत्तर प्रदेश राज्य के बारे में। उत्तर प्रदेश राज्य की स्थापना 24 जनवरी 1950 को हुई थी। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ और राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने 150 आईटीआई अपग्रेड हेतु टाटा टेक्नोलॉजी के साथ 5000 करोड़ का एमओए पर हस्ताक्षर किए हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने 150 आईटीआई अपग्रेड हेतु टाटा टेक्नोलॉजी के साथ 5000 करोड़ रुपए का एमओए पर हस्ताक्षर किए हैं।
यूपी सरकार ने राज्य में 150 आईटीआई को अपग्रेड करने के लिए टाटा टेक्नोलॉजीज के साथ 5000 करोड़ रुपए से अधिक के मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन पर हस्ताक्षर किए। इसका उद्देश्य युवाओं को अपने कौशल का उन्नयन करने और उन्हें आधुनिक उद्योग हेतु उपयुक्त बनाने में मदद करना है। तो एक बार सभी प्रश्नों का रिवीजन कर लेते हैं। विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस कब मनाया गया है? तो 1 मार्च को विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस मनाया गया है। फरवरी 2023 में किसने शिवमोगा हवाई अड्डे कर्नाटक का शुभारंभ किया है? तो फरवरी 2023 में पीएम नरेंद्र मोदी जी ने शिवमोगा हवाई अड्डे कर्नाटक का शुभारंभ किया है। फरवरी 2023 में पेप्सिको इंडिया ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो फरवरी 2023 में पेप्सिको इंडिया ने रणवीर सिंह को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। 2022 में किस देश की प्रजनन दर दुनिया में सबसे कम है? तो 2022 में दक्षिण कोरिया देश की प्रजनन दर दुनिया में सबसे कम है। किस खिलाड़ी ने वर्ष 2022 के फीफा फुटबॉल अवार्ड्स में सर्वश्रेष्ठ पुरुष फुटबॉलर का अवार्ड जीता है? तो लियो लियोनेल मेसी ने वर्ष 2022 के फीफा फुटबॉल अवार्ड्स में सर्वश्रेष्ठ पुरुष फुटबॉलर का अवार्ड जीता है। टेस्ट क्रिकेट में न्यूजीलैंड के लिए सर्वाधिक रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं? तो टेस्ट क्रिकेट में न्यूजीलैंड के लिए सर्वाधिक रन बनाने वाले बल्लेबाज केन विलियमसन बने हैं। केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने ग्रैंड स्टार्टअप कॉन्क्लेव का उद्घाटन किस शहर में किया है? तो केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने ग्रैंड स्टार्टअप कॉन्क्लेव का उद्घाटन हैदराबाद शहर में किया है। हाल ही में किस देश की प्रधानमंत्री जियोर्जिया मेलोनी दो दिवसीय भारत यात्रा करेंगी? तो हाल ही में इटली देश की प्रधानमंत्री जियोर्जिया मेलोनी दो दिवसीय भारत यात्रा करेंगी। जापान का एच एम आई समूह किस राज्य में तीस होटल विकसित कर रहा है? तो जापान का एच एम आई समूह उत्तर प्रदेश राज्य में तीस होटल विकसित कर रहा है। किस राज्य सरकार ने 150 आईटीआई अपग्रेड हेतु टाटा टेक्नोलॉजीज के साथ 5000 करोड़ का एमओए पर हस्ताक्षर किए हैं? तो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने 150 आईटीआई अपग्रेड हेतु टाटा टेक्नोलॉजीज के साथ 5000 करोड़ का एमओए पर हस्ताक्षर किए हैं। तो हमने सभी प्रश्नों का रिवीजन अच्छी तरह से कर लिया है। कल की वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, केंद्र सरकार ने औरंगाबाद और उस्मानाबाद का नाम बदलकर क्या रखने की मंजूरी दी है?
इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन सी छत्रपति संभाजीनगर और धाराशिव। तो केंद्र सरकार ने औरंगाबाद और उस्मानाबाद का नाम बदलकर छत्रपति संभाजीनगर और धाराशिव रखने की मंजूरी दी है। आपके लिए अब आज का प्रश्न है, ऑस्ट्रेलिया ने किस देश को हराकर महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2023 जीता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।